जी, अब हम बात करेंगे that's about experiencing disability. देखिए, जो बच्चा किसी भी वजह से डिसेबिलिटी का शिकार है वो उसको एक्सपीरियंस कैसे करता है। जैसे मैंने अर्ज़ किया कि अगर वो कोई परेशानी या डेफिशिएंसी ले के पैदा हुआ है तो उसको तो एहसास ही नहीं कि इसकी कोई दूसरी शक्ल भी होती है या कोई नॉर्मल ज़िंदगी भी होती है, या दूसरे लोगों की तरह किस तरह से महसूस किया जा सकता है, किस तरह से चीज़ों को एक्सपीरियंस किया जा सकता है। इस मामले में हम हेलन केलर की मिसाल देते हैं। वो देख भी नहीं सकती थी, सुन भी नहीं सकती थी, तो उसमें यह है कि वो फिर टच करके चीज़ों को पहचानती थी और उन्होंने बहुत सी किताबें लिखी और बहुत सी उनकी अच्छी तरबियत हो गई, क्योंकि आइडेंटिफाई कर लिया गया कि वो ना देख सकती हैं, ना सुन सकती हैं, ना बोल सकती हैं। ज़ाहिर है जो सुन नहीं सकता वो बोल नहीं बोल भी नहीं सकता होता। तो फिर सिर्फ लम्स के ज़रिए चीज़ों को कैसे महसूस किया जा सकता है, उन्होंने लिखना सीखा, उन्होंने बहुत बड़ी किताबें लिखी और सारी दुनिया इस बात से सीखती है कि माजूरी जो है वो इंसान की सोच में है, इंसान के आज़ा में नहीं, उस पर काबू पाया जा सकता है। तो अभी जैसे हम अर्ज़ कर रहे थे कि जो डिसेबिलिटी है इसकी पॉसिबल कॉजेज़ क्या हो सकती हैं। एक तो जेनेटिक कॉजेज़ हैं कि जब बच्चा बन रहा हो तो जीन्स में कोई डेफिशिएंसी रह गई है, जीन्स में कोई प्रॉब्लम आ गया है तो वहाँ पे डेफिशिएंसी आ जाती है। फिर जैसे मैंने अर्ज़ किया कि डेवलपमेंटल जब प्रोसेस चल रहा होता है, कहीं छोटी मोटी कोई कमी रह जाए तो वो एक किसी उज़्वे के या एक किसी चीज़ के ख़राब होने से सारी बॉडी उसको सफ़र करती है। ये कंजेनिटल डिजीज़ेज़ हैं, इनकी बहुत सी किस्में हैं, दिल से ताल्लुक़ रख सकती हैं, आँखों से, कान से, नाक से, लिम्स से, कहीं भी प्रॉब्लम आ सकता है। फिर ट्रॉमेटिक और वेरी प्री मेच्योर बर्थ, कभी ऐसा भी होता है कि बच्चा बिल्कुल हेल्दी डेवलप कर रहा था लेकिन माँ को कोई ऐसा ट्रामा पेश आया, जैसे वक्त से पहले पैदाइश हो गई या माँ को कोई हादसा पेश आ गया तो बच्चे की ग्रोथ अभी मुकम्मल नहीं हुई थी, आ, किसी वजह से पानी की कमी रह गई या ज़्यादती हो गई या कुछ भी कोई ऐसा हादसा हो गया तो बच्चे के अंदर कमी आ जाएगी। अब इस कमी को जैसे मैं अर्ज़ कर रही हूँ, मैंने बहुत से ऐसे खुद बजाते खुद केसेस देखे हैं कि बच्चा जो है वो जब पैदा हुआ तो उसके लिम्स में प्रॉब्लम था, लेकिन लोगों ने गुर्बत की वजह से उसको जाने दिया कि ठीक है अब ये हमारी किस्मत है, ये फेट है, बच्चा इसी तरह चलेगा। हालांकि जो लिम्स हैं उनका तो ख़ास तौर पे इलाज, जैसे टेढ़े लिम्स होते हैं तो ऐसे तो बहुत से इलाज हैं कि उनके प्लास्टर हो जाते हैं, वो उससे सीधा हो सकता है, उसकी थेरेपी जो हो जाती हैं, कुछ इक्विपमेंट साथ एडजस्ट कर दिए जाते हैं और बच्चा नॉर्मल लोगों की तरह मूव करता है। लेकिन अगर तवज्जो ही छोड़ दी जाए कि ये तो किस्मत का फ़ैसला है और अब इस माजूर को हमने इसी तरह रहने देना है, ये ख़ास तौर पे हमारे जो ऐसे ममालिक हैं जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, जहाँ के लोग पहले ही गुर्बत की लाइन से नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उनका ये बड़ा डलमा है। वो इस तरह से नहीं सोच सकते कि हम भागें दौड़ें, बच्चों का इलाज करवाएं, हॉस्पिटल्स में जाएं, इदारों में जाएं। लेकिन किसी बच्चे को सारी उम्र के लिए माजूरी से बचाने के लिए असूली तौर पर तो कुछ भी किया जाना चाहिए, ख्वाह गवर्नमेंट करे ख्वाह वालिदैन करे। फिर हम देखते हैं कि कुछ इलनेस ऐसी हैं जो एक्सीडेंट के ज़रिए आ जाती हैं, जैसे पोलियो की डिज़ीज़ पाकिस्तान में काफ़ी देर से इस पर काबू पाना पाने की कोशिश की जा रही है, मुसलसल इसके कतरे बच्चों को पिलाए जाते हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं से पोलियो के केसेस आ जाते हैं वापस, तो उस सिलसिले में बच्चे जो हैं वो माजूर हो सकते हैं। तो जैसे हमने अर्ज़ किया, माजूरी को नॉन सीरियस ना लिया जाए, बल्कि कोशिश की जाए कि अगर आपके बच्चे या हमारे इर्द गिर्द जो हमारे बच्चे हैं उनको पोलियो के कतरे भी पिलवाए जाएँ, उनकी वैक्सीनेशन जो हैं वो रेगुलरली हों, ताकि कम अज़ कम कोई ऐसा हादसा ना हो जो डिज़ीज़ की वजह से उन पर जो है वो हमला कर दें। दूसरा ये है कि कोई इस तरह के फिज़िकल एक्सीडेंट्स, जैसे हम पीछे बात कर रहे हैं, ट्रांसपोर्ट के सिलसिले में बच्चे का कोई हादसा हो गया, उसके भी पहले से मेजर्स लेने चाहिए, यानी हादसा से बचना ही माजूरी से बचना है। लेकिन अगर खुदा न खास्ता कोई माजूरी आ जाती है तो उसको सबसे पहले तो एक्सेप्ट किया जाए और फिर उसका इलाज किया जाए। So there could be multiple possible causes and sometimes they are unknown. आपको पता भी नहीं होता कि हुआ क्या है, मामला कहाँ ख़राब हुआ है। ऐसी सूरत में भी आइडेंटिफिकेशन की ज़रूरत है, भले से कुछ भी हुआ हो, लेकिन अब जो सूरत हाल हमें नज़र आ रही है इसमें हम बच्चों के लिए क्या कर सकते हैं? क्या स्पेशल एजुकेशन के इदारे की उनको ज़रूरत है, उनको स्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत है, या हमें उनको इंक्लूजन की तरफ लाना है, मेन स्ट्रीम इदारों में उनकी कोई जगह बनती है। ये सब कुछ तवज्जो से होगा, वालिदैन की तवज्जो से, और जो एजुकेटर्स इदारों में बैठे हैं उनका भी ये फ़र्ज़ है। हमने जैसे अर्ज़ किया था कि जो टीचर एजुकेटर होते हैं वो एडवोकेट्स होते हैं बच्चों के लिए, अपनी जनरेशन्स के लिए। So they have to strive for that. उनको ये कोशिश करनी चाहिए कि वालिदैन को, जो कि अमूमन ऐसा होता है कि मायूस हो गए हैं, बैठ गए हैं या अनएजुकेटेड हैं, उनको वो अवेयरनेस दें और ऐसे बच्चों को लूप में लेके आएँ।